Hello Friends, Welcome to your channel Travel with Info So Friends, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यू वीडियो जो की है सपनो का शहर दुबई के उपर दुबई, United Arab Emirates जो की UAE के नाम से भी जाना जाता है UAE 7 Emirates से मिलकर बना है दुबई इन 7 Emirates में से 1 Emirates है UAE का कैपिटल अभुधा भी है दुबई का नाम सुनते ही दिमाख में उची-उची बिल्डेंग्स, सूपरकार्स, होटल्स ये सब आता है न पर दोस्तों क्या आपको पता है दुबई हर दम से ऐसा नहीं था अगर हम 20 साल पीछे जाएं तो दुबई के पास कुछ भी नहीं था इसे मच्वारव का शहर कहा जाता था फिर आप सोच रहे होंगे दुबई इतना अमीर देल के कारण बन गया तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये बिल्कुल सही नहीं है आपको जानकर हरानी होगी पर दुबई के रेविन्यू में देल का हिस्सा 5% से भी कम आता है तो दुबई इतना अमीर बना कैसे इसके पीछे एक विजनरी इनसान का हाथ है उसका नाम है मुहम्मद बिन राशिद अलमक्तूम जो कि दुबई के प्राइम मिनिस्टर भी है दोस्तों इन्होंने इंग्लेंड से बिलियन्स डॉलर का लोन लिया और दुबई में इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रेड, टूरिजम, एवियेशन, फाइनल से सर्वेश एन्ड रियल स्टेट पर जोर दिया टूरिजम इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया, बड़े-बड़े होटल बनवाए क्योंकि उन्हें पता था तेल हर्दम नहीं रहेगा एक रिपोर्ट के अनुसार अगले 20 साल में दुबई का तेल खतम हो जाएगा दुबई दुनिया का चौथा सबसे ज़्यादा विजिट करने वाला सिटी है दुबई हर्दम से बिजनस करने की जगह रहा है क्योंकि यहाँ पर टेक्स नहीं लगता मगर यहाँ की गवर्मेंट ने 2018 में 5% value added tax यानि की VAT लगा दिया है दुबई रेगिस्तान में है गर्मियों में यहाँ का temperature 50 degree Celsius तक चला जाता है पर क्या आपने कभी सोचा है दुबई के पास पानी कहां से आता है क्योंकि यह तो बिल्कुल रेगिस्तान में है आपको जानकर हैरानी होगी दुबई में 99% पीने का पानी यहाँ पे लगे बड़े-बड़े salination plant से आता है इन्होंने दुनिया की best technology का use कर गे समुंदर के पानी को पीने के लायक बनाया है दुनिया की सबसे बड़ी टावर भी दुबई के पास है जिसको हम ब्रुच खलीफा के नाम से जानते हैं दोस्तो इसकी उचाई 828 मीटर है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी दुबई एक और टावर बना रहा है दुबई क्रीक टावर जो ब्रुच खलीफा से कम से कम 100 मीटर जादा उची होगी ये बनने के बाद ये दुनिया की सबसे उची टावर बन जाएगी दुबई के पास दुनिया का सबसे बड़ा flower garden है दुबई miracle garden इस garden में 45 million flowers है ये garden गर्मियों में close रहता है क्योंकि यहाँ गर्मियों में temperature 50 degree Celsius तक चला जाता है दुबई पांच साल से लगातर रोड की क्वालिटी में नमबर वन रहा है according to global economy दोस्तों क्या आपको पता है दुबई में जितने भी बस टेंड है उसारे एर कंडिशनर है और ऐसे बस टेंड लगबख हजार हैं दुबई के अंदर दुबई के पास दुनिया की सबसे बड़ी फुली आटोमेटेड मेट्रो सिस्टम है मतलब ये मेट्रो बिना ड्रैवर के चलती है इसमें ड्रैवर की जरूरत नहीं होती दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी दुबई ने मिलेटरी सर्विस को मेंडेटरी बना दिया है यहां पर लोगों को सेकेंडरी स्कूल के बाद एक साल चार मैने की सर्विस देनी मेंडेटरी है दुबई में मिनिस्ट्री ओफ हैपिनेस भी है यहां के पीम डेवलोप्मेंट के साथ साथ अपने लोगों को खुश भी देखना चाहते हैं दुबई में दुनिया का एक मात्र सेवन स्टार होटल है ब्रुज अल अरब जो की एक आर्टिफिशल आइलेंड के उपर बना हुआ है जी हाँ आर्टिफिशल आइलेंड जो आइलेंड इंसानों द्वारब बनाये गया है और ऐसा आर्टिफिशल आइलेंड ये अकेला नहीं है दुबई ने और भी आर्टिफिशल आइलेंड बनाई हुए है जैसे कि ये पाम आइलेंड जो की पाम की शेप का है दोस्तो दुबई की पुलिस दुनिया की भैतरीन कार यूज करती है जैसे कि फरारी, बुगाटी, लंबागिनी दुबई की जनसंकिया 33 लाग के करीब है जिसमें आपको जानके हरानी होगी 85% लोग फॉर्नर हैं वाकी 15% ही यहां के लोकल हैं यहां पर mostly लोग इंडिया, पाकिस्तान, बांगलादेश, एजिप्ट, फिलिपीनों से हैं दुनिया का सबसे बड़ा मॉल भी दुबई के पास है जिसका नाम है दुबई मॉल यह 50 फुटबॉल फील्ड जितना बड़ा है इसके अंदर करीब 1200 स्टोर है इस मॉल के अंदर सा बहुत बड़ा एक्वेरियम है और मॉल के अंदर ही इन्होंने आइस्केटिंग करने का मन करें तो वह भी आप कर सकते हैं इन्होंने मॉल के अंदर ही आइस्केटिंग कोड बना रखा है दुबई में वीकेंड फ्राइड़े एंसेटेड़े को होता है संडे यहां का फिर् अलकोहॉल यहां पर चुनिन्दा होटल एंड रेस्टोरेंट में ही मिलते हैं। दुबई में आप पब्लीकली किस नहीं कर सकते हैं। दोस्तो क्या आपको पता है एक टाइम पर दुबई में इतनी कंस्ट्रक्शन हो रही थी कि दुनिया की 25% क्रेन दुबई की अंदर थी। अभी भी यहां पर बहुत सारी क्रेन है। दोस्तो आपने कैमल रेस तो देखी होगी पर जो कैमल रेस दुबई में होती है ऐसी नहीं देखी होगी। क्योंकि यहां पर कैमल को रोबोट चलाते हैं। दोस्तो दुबई एक बहुत साफ सुत्रा सहर है और इसकी सफाई को मैंटेन करने के लिए यहां की गौर्मेंट पुरा ध्यान देती है। आप यहां पर गंदी कार ड्राइव नहीं कर सकते। अगर आप गंदी कार ड्राइव करोगे तो आपके अकाउंट से दोस्तो दिरम का फाइन कट जाएगा। दोस्तो दुबई में एक हाइपर लूप प्रोजेक्ट पर भी काम चल रहा है। इस हाइपर लूप प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने पे आप दुबई से अबुधाबी का डिस्टैंस सिर्फ 12 मिंट में कवर कर लोगे। इस हाइपर लूप में 10,000 पैसेंजर एक सार ट्रेवल कर सकते हैं। तो दोस्तो आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब टू माइ चैनल। तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार, शबाखेर, अलविदा।